जय हिंद दोस्तों, देखिए 2024 में यानी इसी साल यदि आपको sarkari naukri लेना है तो हम आपको अभी तीन वैकेंसी बता रहे हैं। इन तीन वैकेंसी को आप टारगेट कीजिएगा, क्योंकि हो सकता है इसमें नहीं हुआ तो इसमें आपका नौकरी हो जाए, या इसमें नहीं हुआ तो इसमें आपका नौकरी हो जाए, यानी किसी एक में आपको नौकरी लेना है, ठीक है। और ये तीन हम आपको सबसे बड़ा बड़ा वैकेंसी बताएंगे जो कि अभी आने वाला है, ठीक है, अभी आने वाला है, अभी ये आया नहीं है, ठीक है। एकदम तैयारी जबरदस्त कीजिएगा, आपका ही नौकरी होगा दोस्तों, क्योंकि सीट इस सब में बहुत ज्यादा ज्यादा सीट रहेगा। और हाँ, योग्यता वही टेंथ ट्वेल्थ नॉर्मल ग्रेजुएशन यही मांगेगा, ठीक है। तो यदि आप sarkari naukri लेने का सोच रहे हैं तो आप इन तीन वैकेंसी को जरूर से जरूर फोकस कीजिएगा, ठीक है। और ऐसा तो नहीं कि सब विद्यार्थी एक ठो वैकेंसी का भरोसा में रहता है, बहुत सारे भी स्टूडेंट तीन वैकेंसी चार वैकेंसी भरते हैं, लेकिन दोस्तों कुछ कुछ वैकेंसी ऐसा होता है ना जिसपे विद्यार्थियों का उम्मीद जग जाता है कि चलो इस सब में नहीं हुआ तो हम इसमें तो ले ही लेंगे, तो ये ऐसा वैकेंसी है, ठीक है। तो आप देखिए सबसे पहले तीन नई बड़ी वैकेंसी आपको बताएंगे जो कि अभी upcoming vacancy है, या आई नहीं है, आने वाली है, अपकमिंग government job है, ठीक है। महिलाएं भी फॉर्म भरेंगी, पुरुष भी फॉर्म भरेंगे, सभी के लिए ये फॉर्म एप्लीकेबल है पूरे भारत के, ठीक है। पूरे भारत के विद्यार्थी फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। और हाँ, ये स्टेट का वैकेंसी नहीं है, बहुत सारे लोग बोलेंगे कि ये स्टेट का वैकेंसी क्या, नहीं, ये सेंट्रल गवर्नमेंट का वैकेंसी है, sarkari naukri है, ठीक है। परमानेंट है, ऐसा नहीं कि दो साल चार साल के लिए, ये अस्थाई नौकरी है, हंड्रेड परसेंट अस्थाई है, ठीक है। आपको साठ साल तक आप नौकरी कर सकते हैं। देखिए इसमें जो है बिना हाइट, बिना चेस्ट, बिना रनिंग, इस पे आपका किसी भी प्रकार का फिजिकल नहीं होगा, ठीक है। किसी भी प्रकार का कोई फिजिकल नहीं होगा, आपका हाइट नहीं देखेगा, आपका चेस्ट नहीं देखेगा, आपको दौड़ाएगा नहीं, ठीक है। किसी भी प्रकार का ये सब कोई टेंशन नहीं है, लॉन्ग जंप, हाई जंप, ये सब टेंशन से आप मुक्त हैं। इस पे इंटरव्यू भी नहीं होगा, बहुत सारे लोगों को इंटरव्यू से डर लगता है, तो इंटरव्यू नाम का कोई चीज नहीं इस पे, बिना इंटरव्यू का आपका नौकरी हो जाएगा। देखिए इस वीडियो में आपको हम डिपार्टमेंट बताएंगे, एज भी बताएंगे, फी भी बताएंगे, कितना पैसा लगेगा, अप्लाई डेट भी बताएंगे, क्वालिफिकेशन बताएंगे, सिलेक्शन प्रोसेस बताएंगे, वेतन भी बताएंगे और अदर जो भी फुल डिटेल्स है वो भी बताएंगे। You must apply, आपको ये वैकेंसी जरूर से जरूर फिल करना चाहिए, तो वीडियो को अंत तक देख के जाइएगा, तभी आपको हम बढ़िया से समझा पाएंगे, ठीक है। तो ध्यान दीजिएगा दोस्तों, आपको एक एक करके हम बताते हैं, यहां पर हम नोट करके लाए हैं सब वैकेंसी के बारे में। देखिए तो देखिए सबसे पहले जो आपका वैकेंसी आ रहा है अभी हाल फिलहाल में जो वैकेंसी निकलने वाला है ना, ये आपका निकलेगा, विभाग है भारतीय भारतीय स्टेट बैंक, ठीक है, भारतीय स्टेट बैंक यानी इसको बोलते हैं एसबीआई, ठीक है। एसबीआई में पीओ और क्लर्क, ये दोस्तों इसका नोटिफिकेशन आना अभी बाकी है, ठीक है। इसी महीने ये वैकेंसी आपका जारी होगा। टोटल पोस्ट की बात करेंगे, इस पर सीट कितना रहेगा, तो सीट देखिए अप्रॉक्स जहां तक मुझे लगता है कि 5000 से ऊपर ही आपका सीट निकलने की संभावना है, ठीक है। बात करेंगे एज इस पे कितना मांगेगा। एज लिमिट आपको पता है कि कम से कम आपका 20 इयर्स इस पे मांगेगा, ठीक है, अधिक से अधिक 28 ये हम बता रहे हैं यूआर। और हाँ, ओबीसी को 3 साल छूट मिलेगा, एससी और एसटी को 5 साल का एक्स्ट्रा छूट मिलेगा, 3 साल रिलैक्सेशन, 5 साल रिलैक्सेशन, ठीक है। फी की बात करेंगे दोस्तों, फी इस पे सात सौ पचास रुपये फी लगता है, आपको पता होगा एसबीआई थोड़ा ज्यादा ही पैसा लेती है, 750 इस पे पैसा आपको देना पड़ेगा। क्वालिफिकेशन की बात करेंगे कि इसको कौन अप्लाई कर पाएगा, तो देखिए क्वालिफिकेशन यानी योग्यता, तो सभी ग्रेजुएट यहां पर फॉर्म को भर सकते हैं, ठीक है। यदि आप ग्रेजुएट हैं तो आप इसके लिए अप्लीकेबल हैं, फॉर्म को भरिएगा। आपको दोस्तों सैलरी इस पे जबरदस्त सैलरी मिलेगा, इस पे दोस्तों लगभग आपको 40,000 से ऊपर आपको सैलरी मिलेगा शुरू में ही, जैसे ही ज्वाइन कीजिएगा। और विभाग बहुत बड़ा है, एसबीआई है, ठीक है, भारत का सबसे बड़ा बैंक है एसबीआई, ठीक है। इस पे नौकरी करना अपने आप में बहुत बड़ी बात है। पीओ मतलब प्रोबेशनरी ऑफिसर और क्लर्क की वैकेंसी यहां पर आ रही है। अब बात करेंगे इसका अप्लाई कब होगा, तो अक्टूबर में कभी भी ये नोटिफिकेशन जारी हो जाएगा, ठीक है। अक्टूबर 2024 इसका अप्लाई डेट है, क्लियर है। तो वैकेंसी नंबर 1 हो गया एसबीआई पीओ। दिमाग में नोट करके रखिएगा कि हाँ स्टेट बैंक में एक वैकेंसी निकलेगा जो कि हमको भरना है। Mohan Sir चैनल को देखते रहिएगा, आपको हम बता देंगे जब निकलेगा तब, ठीक है। चलिए एक नंबर वैकेंसी क्लियर हो गया। अब बात करेंगे वैकेंसी नंबर 2। तो देखिए दोस्तों वैकेंसी नंबर 2, इसका विभाग की बात करेंगे, ये डिपार्टमेंट है RRB, railway group D, ठीक है। हम लोग बात कर रहे हैं रेलवे ग्रुप डी का, समझ में आ गया। भारतीय रेलवे में अभी रेलवे का जो सबसे बड़ा वैकेंसी जारी होने वाला है वो है रेलवे ग्रुप डी। इस पर सीट की बात करेंगे दोस्तों, सीट कितना आएगा, तो देखिए सीट ज्यादा नहीं आएगा। ऐसा क्यों? क्योंकि कैलेंडर जारी कर दिया है 2025 का ऑलरेडी। 24 में वैकेंसी नहीं आया है लेकिन 25 का कैलेंडर आ गया, समझिए। इसका मतलब है कि वैकेंसी तोड़ तोड़ के दे रहा है। 24 में थोड़ा सा दे दीजिए, 25 में थोड़ा सा दे दीजिए, 26 में थोड़ा सा दे दीजिए, इस तरह हर साल वैकेंसी देगा। तो एक बार में क्या आपको लगता है कि बहुत सारा वैकेंसी देगा? नहीं देगा। तो दोस्तों ये मुश्किल से यदि 30,000 से लेकर के 40,000 भी वैकेंसी निकाल दे तो बहुत बड़ी बात है, ठीक है। तो रेलवे ग्रुप डी का वैकेंसी आ रहा है, तैयारी जबरदस्त आपका होना चाहिए। एज इस पे आपको पता ही होगा कितना मांगता है, 18 से 36 साल इस पे एज मांगता है, ठीक है। और हाँ, ओबीसी को 3 साल छूट मिलता है, एससी एसटी को 5 साल का अलग से छूट मिलता है, ठीक है।
फी दोस्तों इस पे कितना लगता है, तो रेलवे का आपको पता है कि कोई भी फॉर्म भरोगे पाँच सौ रुपया लगेगा, जनरल ओबीसी ईडब्ल्यूएस। बाकी एससी एसटी महिलाओं को 250 में ये फॉर्म भरवाते हैं। हालांकि चार सौ रुपया इनको सीबी मिलता है कैशबैक, लेकिन क्यों किसको मिलता है, आफ्टर एग्जाम, ठीक है। यदि एग्जाम में आप अपीयर होते हैं, एग्जाम में बैठते हैं तो ही आपको ये पैसा रिफंड होता है। तो फॉर्म भरते समय आप अपना अकाउंट नंबर, आईएफएससी कोड और अपना बैंक डिटेल अच्छे से भरिएगा, ठीक है, क्योंकि इसी में आपको पैसा रिफंड होगा। बहुत सारे कैफे वाले क्या करते हैं कि अपना अकाउंट डाल देते हैं, तो आप एग्जाम दीजिएगा पैसा आ जाएगा उसके खाते पे, ठीक है, तो होशियारी कीजिएगा। देखिए बात करेंगे इस पे क्वालिफिकेशन, ये बहुत बड़ी बात है कि सर क्वालिफिकेशन क्या मांगेगा। तो देखिए 10th pass plus ITI, ठीक है। अब सवाल है कि जिसका आईटीआई नहीं है वो क्या करेगा, तो देखिए कुछ कुछ पोस्ट ऐसा भी रहेगा जो कि ओनली 10th पर रहेगा, ठीक है, लेकिन मैक्सिमम मेजोरिटी पोस्ट जो रहेगा वो विथ आईटीआई रहेगा। यदि आपका आईटीआई होगा तो ज्यादातर पोस्ट के लिए आप भर पाओगे, और यदि आईटीआई नहीं रहेगा तो कुछ कुछ चुनिंदा पोस्ट रहेगा बिना आईटीआई के लिए, ठीक है। तो निराश मत होइए, 10th level वालों के लिए भी यहाँ पर सीट रहेगा रेलवे ग्रुप डी। बात करेंगे इसका अप्लाई कब होगा, तो इसका अप्लाई भी आपका अक्टूबर में चालू हो जाएगा, ठीक है। अक्टूबर 2024 में इसका फॉर्म भराएगा, तो आप एकदम बेहिचक फॉर्म को भरिए और तगड़ी तैयारी कीजिए, ठीक है। चलिए अब बात करेंगे वैकेंसी नंबर 3। तो देखिए दोस्तों वैकेंसी नंबर 3 जो है, ये वैकेंसी अभी आने में खैर थोड़ा सा देरी है, ठीक है, लेकिन इसका सूचना अभी आ चुका है। देखिए इसका विभाग जो है ना अपने आप में बहुत बढ़िया विभाग है। ये विभाग है दोस्तों सीबीडीटी, ठीक है, central board of direct taxes, ठीक है, जो कि मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस की तरफ से ये दोस्तों मंत्रालय है और इसका डिपार्टमेंट है रेवेन्यू। इसका डिपार्टमेंट क्या है, रेवेन्यू। सबसे पहले मंत्रालय देख लीजिए, मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस, ठीक है, फाइनेंस मतलब वित्त मंत्रालय की ये वैकेंसी है, अभी ये आने वाली है। ये नया पोस्ट क्रिएट हुआ है दोस्तों, ठीक है, ऑफिस सुपरिटेंडेंट, ऑफिस सुपरिटेंडेंट के लिए दोस्तों यहां पर पोस्ट क्रिएट हुआ है, ठीक है। तो ये नया पोस्ट क्रिएशन हुआ है ऑफिस सुपरिटेंडेंट पोस्ट के लिए, ठीक है, जो कि आयकर विभाग के अंतर्गत ये आपका आएगा, ठीक है। अब बात करेंगे टोटल इस पे पोस्ट कितना है, तो देखिए 15,977 टोटल पोस्ट खाली है, लेकिन दोस्तों इस पे 70% का आपका विज्ञापन निकलेगा और 30% जो है आपका प्रमोशन से भरा जाएगा। ये जो पोस्ट है 70% रिक्रूटमेंट करेगा और 30% प्रमोशन से इसका फिल करेगा, ठीक है। यानी 11,113 जो पोस्ट है वो आपका विज्ञापन आएगा इतने पोस्ट के लिए, ठीक है। बाकी आपका जो भी विभाग ये काम कर रहा है उनका प्रमोशन करके नौकरी उनको दे दिया जाएगा, ठीक है। बात करेंगे इस पे सैलरी कितना मिलेगा, तो देखिए सड़सठ से अड़सठ हजार आपको शुरू में ही ज्वाइनिंग करते ही आपको सैलरी देखने को मिल जाएगा। तो इतना सैलरी अपने आप में जबरदस्त सैलरी है, ठीक है। अब बात करेंगे योग्यता क्या होना चाहिए, तो किसी भी सब्जेक्ट में आपने ग्रेजुएशन कर रखा होगा तो आप यहां पर फॉर्म को भर सकते हैं। मैक्सिमम एज इस पे 30 साल मांगेगा, मैक्सिमम एज 30 साल। बाकी ओबीसी को 3 साल छूट है, एससी एसटी को 5 साल का अलग से छूट मिल जाएगा, ठीक है। बात करेंगे ये वैकेंसी आखिर अप्लाई कब होगा, तो देखिए इस वैकेंसी को निकालेगा एसएससी सीजीएल में इसको मिला देगा, ठीक है। और एसएससी सीजीएल में ही आपका एक पोस्ट जोड़ रहा है जो कि है सीबीडीटी का पोस्ट है, इस पे ये वैकेंसी मिला के आएगा। तो यदि आप इस पे नौकरी लेना चाहते हैं तो आपको सीजीएल का तैयारी अभी से चालू कर देना चाहिए, ठीक है। 2025 वाला जो सीजीएल आएगा उसका प्रिपरेशन आप कीजिए। तो इस पे नया पोस्ट जो जुड़ रहा है ये वाला मंत्रालय, ये वाला विभाग ऐड होगा एसएससी सीजीएल में, ठीक है। तो यदि आपको ये नौकरी लेना है तो सीजीएल का तैयारी करना होगा, ठीक है। इसका अप्लाई आपको पता है कि 2025 का जो सीजीएल है अगले साल जो आएगा उस पर यह नया पोस्ट जुड़ रहा है। उम्मीद करेंगे आपको बढ़िया से हम समझा दिए। इसके अलावा अभी rrb ntpc का भी वैकेंसी निकला है ट्वेल्थ लेवल और ग्रेजुएशन लेवल पर, उसको आप फॉर्म को भरिए। नाबार्ड की वैकेंसी आई है, आप उसको भी भरिए। इस सब पर खैर हम वीडियो बना दिए हैं। ज्यादा डिटेल के लिए चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा दोस्तों। हर प्रकार का जो भी government job का इंफॉर्मेशन वगैरह आता है सब हम बढ़िया से समझाते रहते हैं, ठीक है। चलिए मिलते हैं अगली वीडियो में। जय हिंद।